हैलो फ्रेंड स्वागता आपका मेरे चैनल में फ्रेंड आज मैं आप लोगों के लेग नये डिजैन लेक़्े आई हूँ यह डिजैन देखने में बहुत प्यारा लगता है और बनाने में भी बहुत आसान है इस design को बनाने के लिए हमें 3 प्लस 4 के multiple में फंदे लेने होंगे और एक एक फंदा हमारा first और last में extra है फ्रेंड ये design चार सलाईयों में बनता है और पांचुन सलाईयों में हमें इस design को फिर से repeat करना है ये design सीधी सलाई से बनता है मैंने इस design को 19 फंदों में set किया है आप जितने फंदों में चाहें इस design को set कर सकते हैं सीधी साइड से ये ऐसा दिखता है और बेक साइड से ये ऐसा दिखता है अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो चलिए देखते हैं कि हम इक इस तरीके से ये डिजैन बनाना है और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइगी भी जरूर कर लीजिए ये पहला फंदा हम सीधा बनेंगे और फिर धागा आगे करेंगे फिर तीन फंदे हम उल्टा बनाएंगे एक दो और तीन फिर धागा पिछे करेंगे फिर हम क्या करेंगे जो ये सेकेंड वाला फंदा है उसको हम आगे की साइट से इस तरीके से पहले ले लेंगे और इस फंदे को हम सलाई में ले लेंगे इस तरीके से और फिर पहले हम इस फंदे को बुनेंगे इस तरीके से हम इस फंदे को सिधा बुनेंगे और फिर हम इस फंदे को भी सिधा बुनेंगे अब हमें क्या करना है पिछे की साइड से फिर से ये सेकेंड वाला फंदा पहले लेना है इस तरीके से हम इस फंदे को पहले ले लेंगे और इसको हम सलाई में ले लेंगे फिर इसको हम पहले बुन देंगे इस तरीके से फिर हम इस फंदे को बुनेंगे फिर हमें धागा और फिर से हम ये second वाले फंदे को आगे की side से पहले ले लेंगे और इसको हम सलाई में ले लेंगे इस तरीके से और इसको हम सीधा बुन देंगे फिर हम इस फंदे को बुनेंगे सीधा फिर से हमें पीछे की side से इस फंदे को लेना है और इसको इस तरी के सम सलाई में भरेंगे और इसको भी हम सीधा बुन देंगे फिर हम इसको भी सीधा बुनेंगे फिर धागा आगे और फिर तीन फंदे हम उल्टा बुनेंगे एक दो तीन फिर धागा पीछे करेंगे फिर ये लास्ट के फंदे को भी हम सीधा बुन लेंगे फ्रेंड ये हमारी पहली सलाई पूरी हो गई और अब बुनना हमें सेकिन सलाई सेकिन सलाई में हम क्या करेंगे जो फंदे हमारे उल्टे हैं उनको हम उल्टाई बुनेंगे और जो फंदे हमारे सीधे हैं उनको हम सीधा बुनेंगे तो ये पहला फंदा हम उल्टा बुन लेते हैं फिर ये हमारे सीधे फंदे हैं तो धागा पीछे करते हैं पर ये तीन फंदों को सीधा बुनते हैं एक, दो, तीन फिर धागा आगे करेंगे फिर चार फंदे हमारे उल्टे हैं तो इनको हम उल्टा बुनेंगे एक दो तीन और चार फिर धागा पीछे करेंगे फिर तीन फंदे सीधे हैं एक दो तीन फिर धागा आगे फिर चार फंदे हमारे उल्टे हैं एक दो तीन और चार फिर धागा पीछे फिर ये हमारे तीन फंदे सीधे हैं तो हम इनको सीधा ही बुनेंगे एक दो तीन फिर धागा आगे करेंगे और ये लास्ट के फंदे को हम उल्टा बुनेंगे ये हमारी दूसरी सलाई भी पूरी हो गई और अब बनानी हमें तीसरी सलाई फ्रेंड ये फ दो तीन फिर धागा पीछे फिर चार फंदे हमारे सीधे हैं जिन पर हमने डिजाइन बनाए था इनको हम सीधा बनाएंगे एक दो तीन और चार फिर धागा आगे फिर तीन फंदे हमारे उल्टे हैं एक दो तीन फिर धागा पीछे चार फंदे हमारे सीधे हैं एक दो और तीन और चार फिर धागा आगे फिर तीन फंदे उल्टे एक दो और तीन फिर यह हमारा लास्ट का फंदा है इसको धागा पीछे करके हम सीधा बना देंगे फ्रेंट ये तीसरे सलाई भी हमारी पूरी हो गई अब हमारी चौथी और उल्टी सलाई तो इस पहले फंदे को हम उल्टा बना लेंगे फिर हम धागा पिछे करेंगे फिर तीन फंदे हमारे सीधे हैं 1, 2, 3 फिर धागा आगे, 4 फंदे उल्टे 1, 2, 3, और 4 फिर धागा पीछे, 3 फंदे सीधे 1, 2, 3 फिर धागा आगे, 4 फंदे उल्टे एक दो तीन और चार फिर धागा पीछे फिर तीन फंदे सीधे एक दो और तीन फिर धागा आगे और ये लास्ट के फंदे को हम सीधा बना लेंगे ये हमारा बन गया प्रेंट चौथी सलाई भी हमारी पूरी हो गई और अब है हमारी पांचवी सलाई और पांचवी सलाई में हमें क्या करना है इस डिजैन को फिर से रिपीट करना है ठीक है जिस तरीके से हमने यहां पर से इसकी सुरुवात की है तो उसी तरीके से हम इसको यहां पर रिपीट आया उसी तरीके से हम को इसको पूरी स्वेटर में रिपीट करते जाना है मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको डिजाइन समझ में आया होगा अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को